दोस्तों अगर आप परेशान हो गए हैं बवासीर की समस्या से तो एलोवेरा का उपयोग कीज़े एलोवेरा के सूजन रोधक और चिकित सके गुणों के कारण बवासीर के जलन को कम कर सकते हैं आप और कब्यद की समस्या को हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं ये आंतरिक और बाहया दोनों प्रकार के पाइल्स के इलाज में लाबदायक होता है यानि कि बादी बवासीर हो या फिर खुनी बवासीर हो दोनों को दूर करता है इसके लिए क्या करना होता है आपको गुदे के बाहर के मस्तों में एलोवेरा जेल लगा देना चाहिए यान कुछ लोग इसकी सब्जी बना करके खाते हैं या फिर फिर इस प्रकार से आपencer से रहत पासकेंगे लिकिन बवासय के बारे में इतना जानना ही यह काफी नहीं है क्योंकि इस प्रकार से आप ह सांप से रहत टूपा जाएंगे लिकिन सिर्फ एक और शरी लागातार आपसे बन नहीं कर सकते हैं तो इसलिए इस वीडियो में अंत तक बने रहे हम आपको पुनता बताने जा रहे हैं कि बवासिर क्या चीज है जड़ से इसको कैसे समाप्त किया जाए ताकि कभी भी ये वापस दुबारा नहों चाहें आपके फैमली में किसी को पहले से रहा है तो आपको कभी भी नहों क्या होता है बवासिर कैसे होता है और क्या कारण होते हैं इसके लक्षन क्या होते हैं कैसे इसको पहले ही पहचान लेंगे तो ये भगंदर का रूप नहीं लेगा और जड़ से समाप्त हो जाएगा इन सभी सवालों के जबाब आपको आ एसी समस्या है जो इंडिया में 7% जो लोग हैं यानि कि 100 में से हर 60 इंसान जो हैं उनको ये समस्या जीवन में कभी न कभी होती है तो इसको आज जड़ से समाप्त करने के बारे में आप सिख जाएंगे पूनता जान जाएंगे कि क्या होता है पायल्स और कैसे इसको जड़ से समाब्थ किया जा सकता है इसलिए प्लीज वीडियो में अंत तक बने रहिए, अलग-अलग और श्यधी भी जानेंगे कैसे प्रयोग करेंगे और इसको समाब्थ करेंगे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल जीवन जीने की कला में आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को like, share and comment जरूर कीजिए आपका like, share and comment हमें बेहत खुश करता है हमें खुशी देता है और inspiration मिलते है कि आपके लिए और अच्छी वीडियो लेकर के आगे आएं सो प्लीज आप सभी वीडियो को like, share and comment कर दीजिए आए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं step by step बवासीर के संबन में इसे पाइल्स भी कहा जाता है बवासीर के ऐसी बिमारी है जो बेहत तकलीफ देह होती है इसमें गुदा के अंदर और बाहर तथा मलाशे के नीचले हिस्से में सूजन आजाती है इसकी वज़ा से गुदा के अंदर और बाहर या फिर किसी एक जगह पर मस्से बन जाते हैं मस्से कभी अंदर रहते हैं तो कभी बाहर आ जाते हैं करीब इसलिए हमने कहा कि 60 प्रतिशत लोगों को अपने उम्र में इसका सामना करना पड़ता है रोगी को सही समय पर पाइल्स का इलाज कराना बहुत जरूरी होता है अगर समय पर इसका उपचार नहीं कराएंगे तो ये तकलीफ बढ़ा देता है और वो तकलीफ असहया हो जाती है और वो भगंदर का रूप ले लेती है जो बहुत परेशान करती है ये एक आनुआशिक स यानि कि आपके फैमली में मम्मी पापा या किसी को रही है समस्या तो ये पीढ़ी दर पीढ़ी आती जाती है तो उसको भी कैसे खत्म कर देना है ये भी सिखेंगे इस वीडियो में ताकि आपकी फैमली में रहा हो पहले से हिश्टरी भले ही लेकिन अब आपको नहों और नह इस तुला कहते हैं आप इसमें असहिया जलन और दर्द होता है बहुत पीढ़ा दाया कि ये समस्या होती है तो इसके लिए चरूरी है कि हम सभी सबसे पहले बवासीर के प्रकार को समझें तो आईए समझ लेते हैं प्रकार को पहला होता है खूनी बवासीर जी हां खूनी में किसी प्रकार की पीडा नहीं होती है यानि कि दर्द नहीं होता है इसमें जब आप शौच के लिए जाते हैं तो उसमें बलड आता है सौच के साथ में इसमें गुदा के अंदर मस्से हो जाते हैं मल त्यागने के समय में खुन मल के साथ थोड़ा थोड़ा तपकने लगता जब ज़्यादा दिन तक आप इग्नोर करते हैं इसको तो पिछकारी के रूप में भी ब्लड आने लग जाता है मलत्याग के बाद मस्से अपने आप ही अंदर चले जाते हैं जब इसकी गंभीर अवस्था हो जाती है तो दबाने पर अंदर जाते हैं फिर दबाने से भी आप तो हो जाएगा दूसरा होता है बादी बवासीर बादी बवासीर में पीट की समस्या अधिक रहती है यानि कि कबजयत की शिकायत रहती है कबज और गैस की समस्या पेट में ऐसे लोगों को बनी रहती है इसके मस्सों में रक्त स्त्राव नहीं होता है यह मस्से बाहर आसानी से आप देख भी सकते हैं, इनमें बार-बार खुजली और जलन होती है, शुरुवाती अवस्था में यह तकलीफ नहीं देता है, लेकिन लगातार अस्वस्थ खान पान और कबज रहने से यह फूल जाते हैं, इनमें खून जमा हो जाता है और सूजन हो जाती है, इसम और बैठने में भी बहुत तकलीफ महसूस होती है, उसको इलाज कराने से यह समस्या ठीक हो जाती है, परिशान होने की आवश्था नहीं है, अब आए इसके लक्षनों को समझ लेते हैं, ताकि आप इसे बहुत पहले पहचान जाएं, जो जितना पहले पहचानता है, समझ यह उतना जादा सेफ रहता है, उतना जादा जल्दी आसानी से ठीक हो जाता है, कई बार बवासिर यदि गंभीर अवस्था में नहीं पहुंचा हुआ हो, तो चार से पांच दिनों में अपने आप ही यह ठीक हो जाता है, लेकिन रूख जब बढ़ जाता है, तो आपको शौच के बाद भी पेट आपका साफ नहीं होगा, आपको लगेगा कि आपका पेट साफ हुआ ही नहीं है, गुदा के आसपास कठोर गाठ जैसी महसूस होगी, आपको इसमें दर्द रहने लगेगा, जलन होने लगेगी, खून आ सकता है, बलड आ सकता है, शौच के वक्त जलन के साथ लाल चमकदार बलड आता है, शौच के वक्त अधिक पीडा होती है, यानि कि जब आप लेटरिन के लिए जाते हैं, तो या फिर शौच के वक्त म्यूकस का आना भी इसी का लक्षन होता है, गुदा के आसपास खुजली और लाली पन के साथ साथ सूजन रहने लगेगी, बार-बार मल त्यागने की इक्षा होगी, लेकिन त्यागते समय मल निकलेगा नहीं, यानि कि आप शौच के लिए जाएंगे, लेकिन आपको लेटरिन होगा नहीं, बस लगेगा कि लगा हुआ है आपको, इन लक्षनों को बिलकुल भी नजर अंदाज मत कीजे आप उसका उपाई करना स्टार्ट कर दीजे, तो इसके कारण क्या होते हैं, अवर्वेद में बवासिर को अर्श कहा गया है, यह वाद, पित और कफ तीनों दोशों के दूशित होने से होता है, समझ लेजिए कितना कष्ट कारक है, केवल वाद खराब होता है, केवल पित होता है, केवल कफ खराब होता है, तो ही हमारी हालत खराब हो जाती है, यहां तो तीनों प्रभावित हो जाता है, इसलिए इसे त्रिदोश जनक रोग माना गया है, जिस बवासिर में वाद या कफ की प्रधानता होती है, वे अर्श शुष्क होते हैं, इसलिए मांसा कुरो में से स्त्राव नहीं होता है जिस अर्ष में रक्त या पित या फिर रक्त पित की प्रधानता होती है वे आर्द्र अर्ष होते हैं इसमें रक्त स्त्राव होता है शुस्क अर्ष में पीड़ा अधिक होती है यानि कि बादी बवासेर में दर्द ज्यादा होता है और खुनी ब भी किया जा सकता है कैसे ये भी जानते हैं कुछ व्यक्तियों को अपने रोजगार की वज़ा से घंटों खड़े रहना पड़ता है जैसे कि बस कंड़क्टर ट्रैफिक पुलिस इन सभी को बहुत जादा देर खड़ा रहना पड़ता है इसलिए ये समस्या उनको हो जाती है इसके साथ ही जिन्हें भारी वजन उठाना पड़ता है जिन लोगों को ववासिर से पीडित होने की अधिक संभावना रहती है वो यहीं लोग है इन लोगों को विशेश ध्यान रखना चाहिए अपने खाने पिने का कबज भी ववासिर का एक प्रमुकारान होता है कबज म मल, सुखा और कठोर होता है जिसकी वज़ा से व्यक्ति को मल त्याग करने में काफी कठिनाई होती है काफी देर तक उकडू बैठे रहना पड़ता है इसे लोगों को इस कारण से वहां के रक्तवाहिनियों पर जोर पड़ता है और वह फूल करके लटक जाती है जिन्हें म सा कहा जाता है इसके अलावा अधिक तला हुआ और मिर्च मसालेदार युक्त भोजन करना भी इसका एक कारण होता है फाइवर युक्त भोजन का सेवन नहीं करते हैं तो भी यह समस्या होती है आलस से या शारीरिक गतिविदी कम हो जाए तो भी यह समस्या होती है माताओं गुदाद्वार पर प्रेशर पड़ता है और इस वज़े से समस्या बढ़ जाती है इसके अलवा जो लोग धुम्रपान और शराप का सेवन करते हैं या फिर आउसाद में रहते हैं यानि कि परेशानी में टेंसन में रहते हैं हर वक्त आज कल मैक्सिमूम लोगों को परेशा परेशानी रहते हैं फैमली की परेशानी है जोब की परेशानी है अलग-अलग परेशानियों की वज़े से माइंड आपका परेशान रहेगा तो आपका पूरा जो शरीर है वो प्रभावित होता है इससे और बवासीर इसकी वज़े से भी हो जाता है तो अब आये समझ ले तक कब्ज और शौच में अत्यधिक समय तक बैठे रहने से होता है इसके अलावा मोटापा या गर्वती महिलाओं में भी यह होने का खत्रा रहता है इसमें गुदा या मलाश्य में मस्य बन जाते हैं जिसके फूटने पर इनसे खून निकलता है और दर्द होता है भगंदर म मस्य नहीं होते हैं भगंदर में एक घाव युक्त नली बन जाती है जो गुदा नली का तथा गुदा के बाहर की त्वचा में होती है भगंदर उन लोगों में होता है जिनके मल द्वार के पास कोई फोड़ा हो जाता है फोड़े में कई मुह बन जाते हैं ऐसे में से खून और मवाद लगातार बहने लगता है निकलने लगता है शुरुवाती अवस्था में इसमें मवाद और खून के मात्रा कम होती है इसलिए इससे रोगी के वस्त्रों में केवल दाग मात्र लगता है लेकिन धीरे धीरे रिसाव बढ़ता जाता है और रोगी को खुझल प्रगी का है कि उप्योग किजे एलो वेरा का और उससे जड़ से समाप्त कर लिजे नहीं तो अब आईए जानेंगे इसको अलग-अलग करके कि किसी को बादी है किसी को खुनी है तो उसको दूर कैसे करना है सेव का सिरका इसमें बहुत फायदेमंद है सेव का सिरका अपने क प्रफिगो करके गुदा में रखना चाहिए इससे जलन और खुजली से रहात मिल जाती है और सेवन भी करना चाहिए बवासिर के उपचार के लिए आप जैतून के तेल का पी उपयोग कर सकते हैं जैतून के तेल में सुजन ठीक करने वाले गुन होते हैं यह रक्त में आई हुई सुजन को कम करता है जैतून के तेल को बादी बवासिर के मसों पर लगाना ज्यादा लाखकारी रहता है किसी को अगर बादी है तो वो जैतून के तेल का उपयोग करें शुद्ध बादाम के तेल में रुई को अगर आप डुबो देते हैं इसके बाद बाद की जटाओं को जला करके राख या भस्म बना लीजिए इसे ताजे मठे में मिला करके सुबह खाली पेट नियमित रुप से पीजे इससे दोनों प्रकार की बवासिर में आपको रहत मिलेगी इसके अलावा ये भी नहीं है तो तीन अंजीर एक ग्लास पानी में भिंगो दीज या फिर आप प्रियोग कर सकते हैं बहुत अच्छी और शदी है जीरा जीहां बादी बवासिर में दर्द और जलन होने पर जीरे के दानों को पानी के साथ आप पीस लीजे और लेप बना लीजे इसे मस्तों वाले जगह पर लगा दीजे रहत मिलेगी और खुनी बवासिर में जीरे को भून करके मिश्री के साथ पीस लीजे इसे दिन में 2-3 बार 1-2 ग्राम के मात्रा में मठे के साथ लीजे मात्रा ज्यादा मत लीजेगा ये बात ध्यान रखिए आपको फायदा डेफिनेटली होगा इसके आलावा नीम्बु जी हाँ नीम्बु के रस में अदर पाउडर मिला लीजे और एक चमच काला नमक मिला लीजे रोजाना दो पहर के खाने के बाद इसका सेवन कीजे यह बवासिर से आराम पाने का सबसे अच्छा घरेलू उपचार है बेश्ट तरीका है आपका लिवर भी इससे बहुत स्वस्थ रहता है या फिर रात के भोजन म और दिन में दो बारिस का सेवन कीजे यह भी आपको काफी फायदा करेगा मल को आसानी कर देगा बहराने में इसके अलावा बाथ टब में गर्म पानी डाल करके 10-15 मिनर तक बैठिये यह बवासिर के दर्द और जलन से आराम पाने का सबसे अच्छा तरीका होता है अगर कि किसी को बवासिर है तो अधिक फाइबर युक्त आहार का सेवन कीजिए जैसे की रेशेदार फल और सब्जियां जो छिल के साथ इस्तेमाल किये जाते हों इसके अलावा हरोज 7-8 गलास पानी जरूर पीजिए भोजन में नियमित रुप से छांच का सेवन कीजिए अगर आ का ध्यान रखिए अगर आप पाइल्स का इलाज करवा रहे हैं या बवासिर से पीडित हैं तो कुछ चीजों से परहेज भी कीजिए जैसे की जंक फूर का सेवन कम कीजिए बिलकुल ना कीजिए तो बहतर है तला भुना और मिर्च मसालेदार जो भोजन होता है उसके सेव कर दिजिए या फिर विलकुल ना किजिए तो सबसे बेश्ट है अगर आप बचे रहना चाहते हैं तो अब आइए जानते हैं आपके कुछ सवालों के बारे में यानी कि आप इस समब्बंद में कुछ सवाल करते हैं तो वह भी हम ले लेते हैं क्योंकि इस चैनल पर पढ़ है कि होता रहा है तो सबसे पहले आपके सवाल अब लेते हैं कुछ important जो सवाल लगे हमें वो ले लेते हैं अब ये एक सवाल है क्या बवासीर का इलाज केवल सरजरी से संभव है जी नहीं बवासीर का इलाज सरजरी ही है लेकिन यह सच नहीं है जी हां समय पर किया गया उपचार और बेहतर जीवन शेली से इस रोग को ठीक किया जा सकता है even हम यहां तक कह सकते हैं कि आप अगर सरजरी कराते हैं वापस वहीं जीवन शेली रखते हैं घलतियां वहीं करते हैं तो आपको वापस भवासिर होगा लेकिन अगर आप अएर्वेध के तरीके से इन वश्यध्यों के इस्तेमाल से और बवासिर को समझ करके अर्वेदिक तरीके से खत्म करेंगे आपको बवासिर की समस्या कभी फिर वापस जिन्दगी में नहीं होगी इसलिए ये बेश्ट है दूसरा सवाल है बवासिर के कारण होने वाली क्या दूसरी बिमारियां भी होती है जी हाँ बवासिर में सिर का उपचार कीजे सबसे बेश्ट तरीका यहीं है इसके अलावा एक और सवाल लेते हैं यह है सरजरी के बाद बवासिर क्या दोबारा हो सकता है सबसे ज़्यादा सवाल यहीं रहता है लोगों का तो आधुनिक चिकितसा विज्ञान में सरजरी ही इसका एक मातर समाधान ह और सरजरी के बाद भी यह रोग दोबारा हो जाता है इसलिए घरेलू उपचार और बेहतर जिवन शेली अपनाना आपके लिए बेश्ट रहेगा इससे बवासिर दोबारा होने की संभावना बहुत कम हो जाती है अगर आपने जिवन शेली को बेहतर कर लिया अपने खान समस्या पीढ़ी दर पीढ़ी चलती आ रही है तो उसको जड़ से समाप्त किया जा सकता है कैसे आपके जीवन शेली को बेहतर करके कैसे करना है यह जितनी और शदिया हमने आपको बताई इसको खत्म करने के लिए इनका उप्योग आप पहले से ही श्टार्ट कर दीजे इस पाइल्स की समस्या होगी ही नहीं तो इसके लिए बेश्ट तरीका यहीं है कि अगर आपके फैमली का रिकोर्ड रहा है तो आपको करना सिर्फ और सिर्फ इतना है कि पहले से ही अपने फैमली में आदत डाल दीजिए बच्चों में आदत डाल दीजिए भोजन को अच्छे हो जाता है शरीर में फायदे अनिक हो जाते हैं इसके अलग-अलग बिमारियों को दूर करने के लिए ये बेश्ट और शदियां है तो इसलिए आपको अलग-अलग फायदे मिल जाते हैं तो इन में से किसी न किसी एक चीज का उपयोग हर रूज करना है यह नियम बना आपको लाव शर्तिया होगा और कभी भी बवासिर की शिकायत नहीं होगी लेकिन फिर भी अगर आपको कुछ कंफ्योजन रह गई है कुछ समझ में नहीं आया है या फिर आपको कुछ और जानना है डिटेल में तो कमेंट्स के माध्यम से लिख वेजिए हम आने वाले दिन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कों कर लिजे ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले साथी आपका लाइक शेर एंड कमेंट जरूर Socouse आपका like, share and comment हमें इंस्पैर करता है कि आपके लिए और अच्छी वीडियो लेकर के आए और बहतरीन वीडियो लेकर के आए जो आपके पूरे जीवन काम आए सो प्लीज वीडियो को like, share and comment कर दीजे फिलाल भी दालेते हैं आज की इस वीडियो से जोड़ेंगे नई वीडियो में तब तक आप सभी खुश रहें स्वस्थ रहें धन्यवाद नमस्का